नमस्कार दोस्तों, CurrentAffairs का सेट नंबर 14 लेके आए हैं आज आप लोग के सामने। इसके पहले हम सेट 1 से लेकर सेट 13 का वीडियो अपलोड किए हैं CurrentAffairs का, जो नहीं देखे हैं हम आ जाइएगा चैनल के प्लेलिस्ट में, वहां पे आपको सेट 1 से लेकर सेट 13 तक का CurrentAffairs का वीडियो मिल जाएगा। आपको करवाया जाता है डेली CurrentAffairs, हर सेट में आपको 20 क्वेश्चन करवाया जाता है। इसी कारण से बिल्कुल वीडियो को ध्यान से देखना है और बिल्कुल बढ़िया से सुनना भी है आपको, ताकि हर चीज़ आपको एक बार में समझ में आ जाए। आज के दिनों में CurrentAffairs से आपको जानकारी लेना बहुत जरूरी है, सभी के लिए इंपॉर्टेंट है और खासकर प्रतियोगिता परीक्षा में पूछे जाते हैं CurrentAffairs से 4 से 5 क्वेश्चन। तो प्रत्येक डेली बेसिस पे आपको एक सेट दी जाती है CurrentAffairs का और प्रत्येक सेट में आपका 20 क्वेश्चन करवाया जाता है। उसका डिबल में भी हम अध्ययन करने का प्रयास हम लोग करेंगे। आइए स्टार्ट करते हैं। नंबर देखिए फर्स्ट क्वेश्चन पे, इस्माइल कानी का संबंध निम्नलिखित में से किस देश से है? इस्माइल कानी एक जो है व्यक्ति हैं, उसका संबंध जो है किस देश से है, उस देश का क्या करना है आपको नाम बताना है कि इस्माइल कानी का जो है संबंध वो किस देश से है। A Israel, B Pakistan, C Afghanistan, D Iran. और हर क्वेश्चन में आपको टाइम मिलेगा 5 सेकंड का अपने आप को जांचने का कि आप कितने क्वेश्चन को सही उत्तर जवाब दे पाते हैं। तो इस्माइल कानी, अब देखिए ई से इस्माइल है और नाम देखिए ई से भी जो कंट्री का नाम है वो हो जाएगा आपका ईरान। मीन्स 1 का option number D correct answer हो जाएगा। इस्माइल कानी का संबंध ईरान देश से है, तो 1 का option number D correct answer हो जाएगा। आइए बढ़ते हैं ईरान के बाद। देखिए ईरान का हो जाएगा कैपिटल तेहरान है। ईरान का मुद्रा का नाम, करेंसी का नाम वहाँ का तोमन है। ईरान का संसद का नाम मजलिस है। ईरान का आपका वहाँ प्रेजेंट टाइम राष्ट्रपति हसन रूहानी जो है ईरान के प्रेजेंट टाइम में आपका वो हैं राष्ट्रपति हैं। जानकारी मिल जाती है क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। तो इस्माइल कानी का संबंध ईरान देश से है। आइए आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर 2, वैश्विक नवाचार सूचकांक 2020 किस संस्था द्वारा जारी किया गया है? क्या है वैश्विक नवाचार सूचकांक 2020 में कौन संस्था द्वारा जारी किया गया है? ए अंतर्राष्ट्रीय नवाचार मिशन आयोग, बी विश्व आर्थिक मंच, C world intellectual property organisation, D विश्व बैंक। बताइएगा वैश्विक नवाचार सूचकांक 2020 किस संस्था द्वारा जारी किया गया है?
तो ये किया गया है वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा जारी किया गया है वैश्विक नवाचार सूचकांक 2020। उस संस्था का नाम है आपका वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी, यानी कह सकते हैं डब्ल्यू आई पी, शॉर्ट में क्या कहेंगे दोस्तों, W I P, world intellectual property जारी किया है इस संस्थान। टू का option number C correct answer हो जाएगा। आइए आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर थर्ड, अखिल भारतीय रियल टाइम मार्केट की शुरुआत किस मंत्रालय द्वारा की गई है? क्या है? अखिल भारतीय रियल टाइम मार्केट का शुरुआत मीन्स स्टार्ट कौन से मंत्रालय द्वारा किया गया है? ए शिक्षा, बी ऊर्जा, सी वित्त, डी गृह। सब देखिए एक मंत्रालय का मीन्स मंत्री का नाम, शिक्षा मंत्री, ऊर्जा मंत्री, वित्त मंत्री और गृह मंत्री होता है, उसे मंत्रालय कहा गया है। तो अखिल भारतीय रियल टाइम मार्केट शुरुआत जो है किस मंत्रालय, कौन मंत्री द्वारा की गई है? तो हो जाएगा आपका ऊर्जा मंत्री की ओर किया गया। थर्ड का option number B correct answer हो जाएगा, ऊर्जा मंत्रालय द्वारा की गई है अखिल भारतीय रियल टाइम मार्केट की शुरुआत। याद रखिएगा दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आइए आते नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है, सितंबर 2020 में संपन्न हुनर हाट आयोजन का थीम था। सितंबर 2020 में संपन्न हुनर हाट आयोजन का थीम बताना है वो क्या था? ए हस्तशिल्प में निपुण, बी कला से कलात्मकता, सी लोकल से ग्लोबल, डी हुनर हाट बोलता है। सितंबर 20 में संपन्न हुनर हाट का आयोजन का थीम था लोकल से ग्लोबल। क्या था? लोकल से ग्लोबल के रूप में लोगों को लाया जाए, वो सितंबर 2020 में संपन्न हुनर हाट आयोजन का थीम था लोकल से ग्लोबल। आइए आते हैं next question, question number five की ओर। अगर वीडियो, अगर चैनल में फर्स्ट टाइम होंगे फ्रेंड्स जो भी, वो चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे, सब्सक्राइब जो कर दिए हैं वो लाइक करके अधिक से अधिक इसे शेयर कर दें। नंबर फाइव की ओर आते हैं, कनेक्टिंग कम्युनिकेटिंग चेंजिंग नामक पुस्तक, एक पुस्तक का देखिए, एक बुक का नाम है, किताब का नाम है कनेक्टिंग कम्युनिकेटिंग चेंजिंग नामक पुस्तक का विमोचन किसके द्वारा किया गया है, किसके द्वारा निकाला गया इस पुस्तक को? Connecting communicating changing. A Venkaiah Naidu, B Rajnath Singh, C Nirmala Sitharaman, D Narendra Modi.
तो ये किया गया है राजनाथ सिंह के द्वारा विमोचन किया गया है बुक को कनेक्टिंग कम्युनिकेटिंग चेंजिंग नामक पुस्तक राजनाथ सिंह के द्वारा लिखा गया है। Option number B correct answer हो जाएगा। आइए जाने राजनाथ सिंह के बारे में। देखिए राजनाथ सिंह जो है वो रक्षा मंत्रालय से कहते हैं, डिफेंस मिनिस्टर जो है वो राजनाथ सिंह है, जिसको द्वारा लिखा गया है पुस्तक कनेक्टिंग कम्युनिकेटिंग चेंजिंग नामक पुस्तक। राजनाथ सिंह और और राजनाथ सिंह इंडिया के प्रेजेंट टाइम में रक्षा मंत्रालय में कर सकते हैं आप डिफेंस मिनिस्टर हैं। आइए आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है किस राज्य को सोहराई खोवर पेंटिंग के लिए जीआई टैग प्रदान किया गया है? हर कोई कोई राज्य को कुछ अलग प्रसिद्धि के लिए जीआई टैग प्रदान किया जाता है, तो कौन से राज्य को सोहराई खोवर पेंटिंग के लिए जीआई टैग मिला है? A Orissa, B Jharkhand, C Paschim Bengal, D Tripura. बताइए दोस्तों इसका सही उत्तर क्या होगा। अब यहां से देखिएगा, आपको जानना जरूरी है सोहराई आखिर में किस राज्य का है, उसी राज्य ने क्या किया होगा, अपना जीआई टैग प्रदान किया होगा। तो सोहराई देखिए झारखंड का है, तो ये सोहराई खोवर पेंटिंग जो है जीआई टैग किस राज्य को मिला है? तो झारखंड राज्य को सोहराई खोवर पेंटिंग के लिए जीआई टैग प्रदान किया गया है। मीन सिक्स का option number B correct answer हो जाएगा। अब बात आती जब झारखंड के, तो हम लोग जरा नॉलेज ले लेंगे झारखंड के बारे में भी। देखिए झारखंड का आपका कैपिटल है रांची, और झारखंड देखिए बना था आपका 15 नवंबर 2000 को झारखंड बना था। बिहार से कट के जो है झारखंड बना था, 46% काट के झारखंड को बनाया गया था। और प्रत्येक 15 नवंबर को झारखंड अपना स्थापना दिवस मनाता है। तो 15 नवंबर द्वारा झारखंड का निर्माण हुआ था। और झारखंड का कहा जाए प्रेजेंट टाइम में यहाँ का आपका मुख्यमंत्री, तो यहाँ का जो है सीएम झारखंड का जो है वो आपके हैं हेमंत सोरेन। और यहाँ का बात किया जाए गवर्नर मीन्स राज्यपाल, तो श्रीमती द्रौपदी मुर्मू जो है यहाँ की गवर्नर और राज्यपाल है। उनका रखना है आपको फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर आपको कितना से सिक्स से। और बात किया जाए यहाँ का क्या आपका जो है राज्य पक्षी तो कोयल है, राज्य पशु यहाँ का बात किया जाए तो हाथी है, और राज्य अगर कहा जाए पुष्प फूल तो पलाश है। इतना आपको क्या करना है, याद रखना है क्वेश्चन नंबर सिक्स से। आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन कहता है, हेराल्ड नामक हेराल्ड नामक चक्रवात की उत्पत्ति किस महासागर में हुई है? हेराल्ड नामक एक चक्रवात है, एक साइक्लोन है, उत्पत्ति उत्पन्न जो है कौन सा महासागर से हुआ है, कौन सा ओशन से हुआ है? ए हिंद महासागर, बी प्रशांत महासागर, सी अटलांटिक महासागर और डी आर्कटिक महासागर। तो हेराल्ड नामक हेराल्ड नामक चक्रवात की उत्पत्ति प्रशांत महासागर से हुई है, मीन सेवेंथ का बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। सबसे बड़ा महासागर भी देखिए आपका प्रशांत महासागर जो सबसे बड़ा महासागर होता है, इंग्लिश में कहा जाता है इसको पैसिफिक ओशन, प्रशांत महासागर को इंग्लिश में। तो हेराल्ड नामक चक्रवात की उत्पत्ति प्रशांत महासागर में हुई है। आइए आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आता है दोस्तों, हाल ही में एकम उत्सव का आयोजन कहां पर किया गया? हाल ही में एकम उत्सव का आयोजन कहां पर किया गया? A Thiruvananthapuram, A Thiruvananthapuram, B New Delhi, C Bengaluru और डी आप कर सकते हैं यहाँ पे आपका जो है वो कर सकते हैं चेन्नई। डी छूट गया यहाँ पे, डी कर लीजिएगा आप यहाँ पे चेन्नई। तो बताना है हाल ही में एकम उत्सव का आयोजन कहां पर किया गया था? ए तिरुवनंतपुरम, बी नई दिल्ली, सी बेंगलुरु और डी ऑप्शन चेन्नई। तो एकम उत्सव का आयोजन नई दिल्ली में किया गया था, means option number B correct answer हो जाएगा कि एकम उत्सव का आयोजन नई दिल्ली में किया गया था। अब देखिए नई दिल्ली की बात की जाती है तो नई दिल्ली देखिए आपका, आपका भारत का जो राजधानी वो नई दिल्ली है। अगर बात की गई नई दिल्ली तो दिल्ली जो है आपका एक केंद्र शासित प्रदेश राज्य है और नई दिल्ली जो है दिल्ली का प्रेजेंट टाइम में वहां का गवर्नर श्री अनिल बैजल है जो लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं और दिल्ली के प्रेजेंट टाइम में मुख्यमंत्री मीन सीएम श्री अरविंद केजरीवाल हैं। तो मिल जाती है क्वेश्चन नंबर एट से। आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है वेस्ट टू एनर्जी नामक पहल की शुरुआत किस राज्य द्वारा की गई है? वेस्ट टू एनर्जी नामक पहल किया गया है वो कौन से राज्य द्वारा स्टार्ट किया गया है? A Uttarakhand, B Jharkhand, C Maharashtra, D Orissa.
तो वेस्ट टू एनर्जी नामक पहल की शुरुआत उत्तराखंड राज्य द्वारा की गई, किया गया है। नाइन्थ का option number A correct answer हो जाएगा कि वेस्ट टू एनर्जी नामक पहल की शुरुआत उत्तराखंड द्वारा की गई। आइए अब समझते हैं हम लोग उत्तराखंड के बारे में। उत्तराखंड का कैपिटल राजधानी है देहरादून। उत्तराखंड बना था 9 नवंबर 2000 को बना था उत्तराखंड। और उत्तराखंड का राज्यपाल है श्री बेबी रानी मौर्य, उत्तराखंड के राज्यपाल गवर्नर है। और उत्तराखंड का आपका प्रेजेंट टाइम में सीएम श्री त्रिवेंद्र सिंह रावत उत्तराखंड के प्रेजेंट टाइम में सीएम है। ध्यान करके रखना है आपको क्वेश्चन नंबर 9 से। उत्तराखंड आपका प्रसिद्ध आपका हरिद्वार जो कि गंगा नदी वहीं पे है उत्तराखंड में। आइए आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इतनी शक्ति हमें देना दाता के गीतकार और लेखक। देखिए कोई कोई एक प्रार्थना के रूप में इसे असेंबली के रूप में करते हैं। एक बहुत अच्छा जो है एक कहा गया है गायक के रूप में है, आप देख सकते हैं इसको। इतनी शक्ति हमें देना दाता के गीतकार और लेखक कौन थे जिनका हाल ही में निधन हो गया है, मीन्स मृत्यु हो गया है। जान लीजिएगा, बहुत किताब मिल जाएगा आपको, इतनी शक्ति हमें देना दाता। ठीक है, तो पूरा आप उसको पढ़ लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। जो गीतकार थे और जो लेखक थे, जो गीत गाए, एक गीत है और जो लेखक है कौन लिखे थे, उनका हाल ही में डेथ हो गया है, उनका आपको नाम जानना भी बहुत ज्यादा जरूरी है। A Rampal, B Ramprakash, C Abhilash, D Gopal. तो इत शक्ति हमें देना दाता के गीतकार जो है अभिलाष जी थे। कौन थे? अभिलाष जी थे, जिनका हाल ही में निधन हो गया है। वो क्या क्या लिखे थे, गीतकार थे, वो लेखक थे। इतनी शक्ति हमें देना दाता, मन का विश्वास कमजोर होना जाना, ये जो है लिखे हैं अभिलाष जी के द्वारा लिखा गया था। याद रखिएगा अभिलाष जी लिखे हैं इतनी शक्ति हमें देना दाता के गीतकार और लेखक थे। तो टेंथ का option number C correct answer हो जाएगा। आइए आते नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मधुमेह दिवस 2020 की थीम है। क्या थी मधुमेह दिवस 2020 की थीम? ए नर्स और डायबिटीज, बी डायबिटीज से मुक्त, सी डायबिटीज जागरूकता, डी डायबिटीज जागरूकता स्वास्थ्य सुरक्षा। अब देखिए मधुमेह को इंग्लिश में डायबिटीज भी कहा जाता है, मधु को इंग्लिश में डायबिटीज कहते हैं। तो मधुमेह दिवस को क्या बोलेंगे? Diabetes day. और ये प्रत्येक 14 नवंबर को मधुमेह दिवस में डायबिटीज डे मनाया जाता है। और बताइए, अब कम बताना बताना आपको कमेंट सेक्शन में करके 14 नवंबर को और कौन सा महत्वपूर्ण दिवस मनाया जाता है, ये आपको कमेंट सेक्शन में करके हमको दिखाना है।
तो मधुमेह दिवस तो 20 की थीम थी नर्स और डायबिटीज, मींस इलेवेंथ का option number A correct answer हो जाएगा। मधुमेह दिवस 20 की थीम थी नर्स और डायबिटीज। आइए आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मिशन कर्मयोगी किसके प्रशिक्षण के लिए SPV means special purpose vehicle को दायित्व सौंपा जाएगा? ए आंतरिक सुरक्षा कर्मी, बी अर्धसैनिक बल, सी असैनिक प्रशासनिक बल, डी शिक्षक। तो मिशन कर्मयोगी किस, मिशन कर्मयोगी असैनिक प्रशासनिक बल के लिए स्पेशल पर्पस व्हीकल के दायित्व सौंपा जाएगा किसको? असैनिक प्रशासनिक बल को। ट्वेल्थ का option number C correct answer हो जाएगा। आइए आते नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है सेंट्रल विस्टा रीडेवलपमेंट प्रोजेक्ट की निविदा किसे प्रदान की गई है? फिर समझिए क्वेश्चन को, सेंट्रल विस्टा रीडेवलपमेंट प्रोजेक्ट की निविदा किसे प्रदान की गई, सौंपी गई है? ए लार्सन एवं Toubro, B Tata projects, C DLF, D आवास एवं शहरी मंत्रालय। तो सेंट्रल विस्टा डेवलपमेंट प्रोजेक्ट निविदा जो प्रदान की गई है टाटा प्रोजेक्ट्स को प्रदान की गई, मीन्स थर्टीन का option number B correct answer हो जाएगा। टाटा प्रोजेक्ट्स को सेंट्रल विस्टा रीडेवलपमेंट प्रोजेक्ट की निविदा प्रदान की गई। आइए आते नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। इस क्वेश्चन कहता है राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग का प्रथम अध्यक्ष नियुक्त किया गया है, मीन्स नेशनल मेडिकल कमीशन आयोग का प्रथम अध्यक्ष किया गया है। ए सुरेंद्र कुमार यादव को, बी स्वास्थ्य मंत्री, स्वास्थ्य मंत्री भी हैं डॉक्टर हर्षवर्धन जी को, सी नीलमणि अबू को, डी डॉक्टर सुरेश चंद्र शर्मा को। तो राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग का प्रथम अध्यक्ष डॉक्टर सुरेश चंद्र शर्मा जी को किया गया, मीन्स फोर्टीन का option number D correct answer हो जाएगा कि राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग का प्रथम अध्यक्ष डॉक्टर सुरेश चंद्र शर्मा जी को किया गया है। आइए आते नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है बिम्स्टेक यानी होता है B I M S T C BIMSTEC के पांचवी शिखर सम्मेलन आभासी बैठक की अध्यक्षता किस राष्ट्र ने किया, मतलब किस देश ने किया। देखिए राष्ट्र का मतलब है देश, राष्ट्र मतलब क्या हो गया, नेशन भी कहते हैं या तो देश भी कहते हैं, मीन्स कंट्री या तो कहा जाता है नेशन राष्ट्र को। किस राष्ट्र ने किया मीन्स किस देश ने किया। A Nepal, B Thailand, C Bangladesh, D Sri Lanka. तो बिम्स्टेक के पांचवी शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता ऑप्शन नंबर डी श्रीलंका ने किया था। मीन्स श्रीलंका ने जो है बिम्स्टेक के पांचवीं शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता किया। आइए अब समझते हैं श्रीलंका के बारे में, जिसमें बिम्स्टेक पांचवी बैठक हुई थी। देखिए श्रीलंका का आपका राजधानी कैपिटल है श्री जयवर्धने कोटे। श्रीलंका का आपका करेंसी का नाम है श्रीलंकाई रुपया और श्रीलंका का संसद का नाम है आपका पार्लियामेंट और श्रीलंका का प्रेजेंट टाइम में आपको वहाँ का प्रेसिडेंट है गोताबाय राजपक्षे और श्रीलंका का प्रेजेंट टाइम में वहाँ का पीएम है महिंद्रा राजपक्षे, मीन्स प्रधानमंत्री हैं श्रीलंका का महिंद्रा राजपक्षे। जानकारी मिल जाती है क्वेश्चन नंबर 15 से। आइए आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। इस क्वेश्चन कहता है संयुक्त राष्ट्र आर्थिक एवं सामाजिक परिषद में अफगानिस्तान और कहाँ निर्वाचित हुआ, मतलब अफगानिस्तान और किस देश में निर्वाचित हुआ था संयुक्त राष्ट्र आर्थिक एवं सामाजिक परिषद। A Bharat, B Sri Lanka, C Nepal, D Myanmar. संयुक्त राष्ट्र आर्थिक सामाजिक परिषद अफगानिस्तान और भारत में निर्वाचित हुआ, मीन्स सिक्सटीन का option number A correct answer हो जाएगा। भारत का आपका कैपिटल है नई दिल्ली, भारत का मुद्रा रुपया है और भारत संसद का नाम पार्लियामेंट है और भारत का प्रेजेंट टाइम में कहा जाए राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद है और भारत प्रेजेंट टाइम में कहा जाए प्रधानमंत्री तो नरेंद्र मोदी हैं और भारत का कहा जाए प्रेजेंट टाइम उपराष्ट्रपति यानी वाइस प्रेसिडेंट तो, तो आपका वेंकैया नायडू हैं और यहाँ का बात किया जाए आपका प्रेजेंट टाइम में रक्षा मंत्री तो राजनाथ सिंह है और प्रेजेंट टाइम में कहा जाए होम मिनिस्टर मतलब गृह मंत्री तो अमित शाह है और प्रेजेंट टाइम में कहा जाए भारत का स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन है। जानकारी मिल जाती है क्वेश्चन नंबर 16 से। आइए आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है, क्वेश्चन सेवनटीन कहता है, नेक्स्ट क्वेश्चन, किस देश में बीसवें संविधान संशोधन के द्वारा राष्ट्रपति की शक्ति को पुनर्स्थापित किया गया? ए संयुक्त अरब अमीरात को कहते हैं यूएई, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स, जो हाल फिलहाल यहाँ पे आईपीएल मैच हुआ था, जो कि मुंबई इंडियंस को जीत मिली थी, दिल्ली कैपिटल्स को पाँच विकेट से हराकर पांचवी बार मुंबई इंडियंस ने अपने खिताब को प्राप्त किया था। और पांचवी बार जो है प्राप्त करने वाले जो कैप्टन थे मुंबई इंडियंस के रोहित शर्मा, जिनको मैन ऑफ द मैच का पुरस्कार दिया गया था। B Myanmar, C Nepal, D Sri Lanka. बताइए किस देश में बीसवें समय संशोधन के द्वारा राष्ट्रपति की शक्ति को पुनर्स्थापित किया गया? तो किया गया है D means option number D Sri Lanka. Sri Lanka देश में बीस बीसवें संशोधन द्वारा राष्ट्रपति की शक्ति को पुनर्स्थापित किया गया, तो श्रीलंका यहाँ पे हो जाएगा करेक्ट आंसर। और बता दी श्रीलंका के बारे में कि वहां का राजधानी जो है आपका श्री जयवर्धने है और श्रीलंकाई रुपया है, ठीक है। आइए आते नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 18 की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है तीसरी किसान रेल सेवा कहां से कहां तक चलेगी? क्या है? तीसरी किसान रेल सेवा कहां से कहां तक चलेगी? डिस्टेंस बताना है, किस प्लेस से किस प्लेस तक। ए निजामुद्दीन से यशवंतपुर, बी यशवंतपुर से कोलकाता, सी निजामुद्दीन से कोचीन, डी कोचीन से यशवंतपुर। तो तीसरी किसान रेल सेवा चलेगी निजामुद्दीन से यशवंतपुर तक चलेगी आपका तीसरी किसान रेल सेवा निजामुद्दीन से यशवंतपुर। यशवंतपुर आपका जो है यानी बेंगलोर यानी कर्नाटक में स्थित है आपका यशवंतपुर। तो चलेगी आपका तीसरी किसान रेल सेवा निजामुद्दीन से यशवंतपुर तक। आइए आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है, क्वेश्चन नाइनटीन कहता है मनी लॉन्ड्रिंग कानून के तहत आईसीआईसीआई बैंक की पूर्व प्रबंध निदेशक के पति को गिरफ्तार किया गया, वे कौन है? अब यहां आता है ICICI, industrial credit investment corporation of India इसका होता है फुल फॉर्म। और आईसीआईसीआई का स्थापना हुआ था 1955 ईस्वी में, आईसीआईसीआई का स्थापना की गई थी। बताना है आपको कि आईसीआईसीआई की जो बैंक प्रबंधक जो पति को गिरफ्तार किया गया वे कौन है? Deepak Kochhar, Sandeep Bakshi, N S Kalan, D Shikha Sharma.
जो गिरफ्तार किया गया है आईसीआईसीआई बैंक पूर्व प्रबंध निदेशक के पति को, उनका नाम देखिए है आपका दीपक कोचर, मीन्स नाइनटीन का option number A correct answer हो जाएगा। आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन और क्वेश्चन नंबर लास्ट ट्वेंटी की ओर। सेट नंबर 14 का देखिए आपका ये सेट नंबर 14 का लास्ट क्वेश्चन चल रहा है, क्वेश्चन नंबर 20 का आने वाले हैं। वैश्विक आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक 2020 में भारत का स्थान क्या रहा है? एक सौ एकवां, एक सौ पांचवां, एक सौ तेईसवां, एक सौ उनचालीसवां। बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करवा रहे हैं। अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए फ्रेंड्स, एक लाइक अवश्य कर दीजिए, अधिक से अधिक शेयर कर दीजिए ताकि और भी डिविजन पे CurrentAffairs का प्रत्येक दिन 20 क्वेश्चन करवाया जाता है उन लोगों के पास पहुंच सके। तो वैश्विक आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक बीस बीस में भारत का स्थान क्या रहा? तो भारत का स्थान नंबर बी एक सौ पांचवां रहा, मतलब एक सौ फिफ्थ पोजीशन, one hundred fifth position में भारत का स्थान रहा। वैश्विक आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक बीस बीस में भारत का स्थान एक सौ पांचवां रहा। मीन्स ट्वेंटी का option number B correct answer हो जाएगा। और किसी का वीडियो चाहिए दोस्तों तो आप कमेंट बॉक्स सेक्शन में कमेंट अवश्य करें, नेक्स्ट टाइम में उसका वीडियो बनाया जाएगा। अभी तक जितने भी लोग कोई कमेंट करते हैं उसका वीडियो आपके सामने प्रस्तुत किया जाता है। कहते भी हैं कि किसी का कमेंट आया था वीडियो के लिए, मैंने वो वीडियो अपलोड किया है, तो आप भी चा-, चाहते हैं तो कमेंट कर सकते हैं। नेक्स्ट टाइम में आपका वो कमेंट का आपका नाम कहा जाएगा, इसने जो है इस वीडियो को कहा था करने के लिए, तो हम उस वीडियो को बनाएंगे। ओके दोस्तों, वीडियो को लास्ट तक वॉच करने के लिए आपको thank you.